हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और फ्रेंड्स, हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें हमने आपको बताया था कि पिछले एग्जाम में रिपीट होने वाले जितने भी क्वेश्चन हैं उन सब क्वेश्चंस को अपन करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने भारत की भौगोलिक स्थिति से रिलेटेड क्वेश्चंस किए थे। इसके अलावा हमने और भी बहुत सारे क्वेश्चंस किए थे जो पिछले एग्जाम्स में रिपीट हुए थे। तो दोस्तों, आज भी हम वही क्वेश्चन करेंगे, लेकिन आज हम पढ़ेंगे भारत में परिवहन के बारे में। जो जो क्वेश्चन पिछले एग्जाम्स में रिपीट हुए हैं उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही बार बार रिपीट होते हैं। और दोस्तों ध्यान से देखना, यही क्वेश्चन फिर से रिपीट होंगे। पिछले 20 सालों में जितने भी एग्जाम हुए हैं जिनमें यही बार बार रिपीट हुए हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारे भारत के परिवहन से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड उनके आंसर्स। हाँ तो दोस्तों, जो सबसे पहला क्वेश्चन है, पहले एक बात मैं आपको बता दूं, ये सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंस रखते हैं, सारे ही रिपीट होने की संभावना रखते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हम। तो दोस्तों, जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है कि विगत 50 वर्षों में भारतीय रेल मार्ग के पथ की लंबाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। दोस्तों ये SSC ग्रेड के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। india लेवल के क्वेश्चन लाए हैं हम, सेंट्रल लेवल के, स्टेट लेवल के क्वेश्चन लाए हैं, कौन कौन से स्टेट में कौन कौन सा क्वेश्चन इस, इस एग्जाम से पूछा गया, इस टॉपिक से पूछा गया, वो सब लेकर आए हैं। तो दोस्तों इसमें जो वृद्धि हुई थी वो हुई थी 16.6% की इसमें वृद्धि हुई थी भारतीय रेल मार्ग के पथ की लंबाई में। इसके बाद है पूर्व मध्य रेलवे ईसीआर का मुख्यालय कहाँ पर है। दोस्तों जो फोर्स का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था, रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों ये। इसका जो मुख्यालय है फ्रेंड्स ये है हाजीपुर में ईसीआर का मुख्यालय है। इसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों का सबसे बड़ा तंत्र विद्यमान है। एलआईसी एडीओ के एग्जाम का ये क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका जो तंत्र विद्यमान है वो है उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों का सबसे बड़ा तंत्र है, ध्यान रखना है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निजी क्षेत्र में देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ निर्माणाधीन है। दोस्तों एक तो इसको ध्यान रखना है, ये तो है निजी क्षेत्र का है, एक है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये है, और दोस्तों एक है ये निर्माणाधीन पड़ा हुआ है। तो दोस्तों वो है कोच्चि में, ये देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा जो निजी क्षेत्र का हवाई अड्डा है। इसके बाद है रेल मंत्रालय ने विलेज ऑन व्हील्स नामक परियोजना शुरू करने की घोषणा किस वर्ष की थी। दोस्तों BPSC प्री का एग्जाम हुआ था जिसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो हमारा रेल मंत्रालय है उन्होंने विलेज ऑन व्हील्स नामक परियोजना शुरू करने की घोषणा किस वर्ष की थी। तो दोस्तों 2004 का ये साल था जब उन्होंने घोषणा की थी। इसके बाद है राष्ट्रीय राजमार्ग संपूर्ण देश के सड़क परिवहन का लगभग कितना प्रतिशत यातायात संपन्न करवाती है। दोस्तों ये पूछा गया, राष्ट्रीय राजमार्ग के बारे में पूछा गया क्वेश्चन है।
एमपी पुलिस में ये क्वेश्चन आया था, एमपी पुलिस का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये 40% यातायात परिवहन का लगभग संपन्न करवाती है। इसके बाद है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इससे बनता है, हमेशा फिर से बन सकता है, जीआईसी का ये क्वेश्चन है। और दोस्तों ये जो है ये संबंधित है दोस्तों सड़क परिवहन से, ये स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना संबंधित है। इसके बाद है नेक्स्ट है पैलेस ऑन व्हील्स की तर्ज पर नई रेलगाड़ी डेक्कन ओडिसी का परिचालन किस राज्य में हो रहा है? दोस्तों आरआरबी के एग्जाम का क्वेश्चन है ये, जो है दोस्तों पैलेस ऑन व्हील्स की तर्ज पर एक नई रेलगाड़ी डेक्कन ओडिसी का परिचालन किया जा रहा है। तो दोस्तों वो राज्य है महाराष्ट्र, जहां पर इसका नया परिचालन किया जा रहा है। इसके बाद है फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कुल अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का कितना प्रतिशत भाग समुद्री मार्ग द्वारा होता है? MPPSC का एग्जाम हुआ था दोस्तों, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये था 98% व्यापार जो है वो समुद्री मार्ग द्वारा होता है। भारत के कुल अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का ध्यान रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद है कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है? SSC का जो एग्जाम हुआ था दोस्तों इसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच टू, ये जो है दोस्तों दिल्ली और कोलकाता को मथुरा और वाराणसी से जोड़ता है। इसके बाद है नेशनल हाईवे टू भी हम इसे बोल सकते हैं। इसके बाद है भारतीय रेलवे को कितने क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? दोस्तों आरआरबी का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों इसे जो है 16 जोन्स में विभक्त किया गया है, 16 रेलवे जोन्स है हमारे भारत में। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह जुआरी नदी की एस्चुअरी पर स्थित है? दोस्तों वो बंदरगाह जो जुआरी नदी की एस्चुअरी पर स्थित है। आईटीआई का जो एग्जाम हुआ था फ्रेंड्स उसमें ये क्वेश्चन आया था, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये। तो दोस्तों ये बंदरगाह है मार्मागाओ बंदरगाह, ये जो है दोस्तों एस्चुअरी पर स्थित है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देश में माल परिवहन के लिए निम्नांकित में से कौन सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों ये है रेलवे। ये जो है दोस्तों माल परिवहन के लिए सबसे बड़े माध्यम के रूप में प्रयुक्त होता है दोस्तों। और रेलवे जो का परिवहन है वो सड़क परिवहन से भी सस्ता पड़ता है और समय भी इसमें सड़क के मुताबिक कम खर्च होता है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर भारत के लिए किस राज्य में रेल मार्ग नहीं है? यूपीएससी के एग्जाम का क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे तो आप जरूर जरूर लर्न कर लेना। हमारे राजस्थान के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो दोस्तों वो राज्य है मेघालय, जहां पर रेल मार्ग नहीं है, ध्यान रख लेना दोस्तों, ये पूर्वोत्तर भारत का राज्य है जिसमें रेल मार्ग नहीं है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के सबसे बड़ी निजी क्षेत्र के बंदरगाह को हाल ही में चालू किया था। आईएएस प्री का जो एग्जाम हुआ था दोस्तों उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन था कि किस राज्य में भारत के सबसे बड़े निजी क्षेत्र के बंदरगाह को हाल ही में चालू किया गया है? तो दोस्तों वो राज्य है आंध्र प्रदेश, जिसमें इसे हाल ही में चालू किया गया है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से कौन सा एक महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और ओडिशा में से जाता है? तो दोस्तों ये भी आईएएस प्री के एग्जाम का क्वेश्चन है। दोस्तों ये राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच सिक्स, राष्ट्रीय राजमार्ग छह, जो दोस्तों महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और ओडिशा में से जाता है। इसके बाद है भारत में प्रथम विद्युत ट्रेन कब चली? आरआरबी के एग्जाम का क्वेश्चन है। ये चली थी दोस्तों 1925 में जो है भारत की प्रथम विद्युत ट्रेन चली थी, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी रेलगाड़ी देश के सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है? SSC का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये जो चलती ये चलती है जम्मू कन्याकुमारी एक्सप्रेस। दोस्तों ये जो है देश के सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलने वाली रेलगाड़ी है, ये ध्यान रख लेना। इसके बाद है भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ है? SSC के एग्जाम का क्वेश्चन है। दोस्तों ये जो है ये है खड़गपुर में भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कितने प्रकार के रेल मार्ग पाए जाते हैं? SSC का क्वेश्चन है दोस्तों, तीन प्रकार के रेल मार्ग भारत में पाए जाते हैं, छोटी लाइन, बड़ी लाइन, मीटर लाइन, ये तीन प्रकार के रेल मार्ग पाए जाते हैं। तो दोस्तों आज के इस टेस्ट में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें फ्रेंड्स। बाकी जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट है W W W dot D S Guruji dot com, इसे आप विजिट कीजिए। हर तरह के टेस्ट, हर तरह की gk के क्वेश्चन, General SCIENCE के क्वेश्चन, हर तरह के क्वेश्चन, हर तरह की जानकारी, आंसर कीज, करंट अफेयर्स सब कुछ यहाँ पर है, आप विजिट कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much friends, thanks for watching.